ये देख रहे हैं कि आप लोग जब प्रचार कर रही हैं तो मोदी जी के वोट को लेकर कोई अपील नहीं कर रही हैं, राम राम कह रही हैं, इसके पीछे क्या है?
जय श्री राम।
तो क्या मानते हैं, प्रत्याशी के चेहरे पर नहीं मोदी जी के चेहरे पर वोट हो रहा है?
प्रत्याशी चेहरा, हम सब लोग उनके परिवार के सदस्य हैं, इसलिए वो हमारे लीडर हैं और हम सबके आदर्श भी हैं।
कितनी सीटें होंगी?
उनतीस सीटों में कम से कम उनतीस ही आने का आकलन होना चाहिए कम से कम।
सिलेंडर।
आपने उज्ज्वला योजना की जो बात की है तो भोपाल में देखें तो उज्ज्वला योजना को लेकर तीन हज़ार उज्ज्वला योजना के लाभ को लेकर और तीन हज़ार रुपये जो लाडली बहना का जो लाभ दिया जाना है, क्या वो मिल रहा है?
हर वर्ग की एक ही इच्छा है कि मोदी जी दूसरी बार भारी बहुमत से, इस बार साढ़े तीन सौ नहीं हम लोग चार सौ पार करेंगे।
आपको वृद्धा पेंशन मिल रही?
नहीं मिल रही। कुछ कुछ नहीं मिल रहा हमें सरकार से। कुछ भी नहीं मिल रहा, ना घर बखरी मिल रहे हमें, ना हमें पेंशन मिल रही, ना हमें लाडली बहना के मिल रहे हमारी तो।
पेप्टेक टाइम के खास कार्यक्रम चुनावी चौपाल को लेकर इस वक्त हम पहुंच चुके हैं भारतीय जनता पार्टी की महिला कार्यकर्ताओं के पास और टीकमगढ़ लोकसभा जो प्रत्याशी हैं डॉक्टर बीरेंद्र कुमार के समर्थन में उनके वोट को लेकर, उनके प्रचार को लेकर ये लोग डोर टू डोर ग्रामीण क्षेत्रों में और शहरी क्षेत्रों में जा रही हैं। क्या कुछ इन लोगों को रुझान मिल रहा है? जी, क्या कहेंगे आप?
आज जैसा कि हम सब देख रहे हैं कि लगातार एक महीना हो गया है प्रचार प्रसार करते हुए। वैसे तो हमें प्रचार करने की आवश्यकता नहीं है क्योंकि मोदी जी जो हैं वो 24 घंटे जैसे वो बैठते नहीं हैं और हम लोगों को भी बैठने नहीं देते हैं। कोई ना कोई ऐसी योजना चलाते हैं जिस योजना को लेके हम लोग घर घर तक जाते हैं और बहनों से लगातार संपर्क बना रहता है। तो आज आप देख रहे हैं कि हमारे सामने ऐसा कोई प्रत्याशी, ऐसी कोई दल नहीं है जिसके सामने हमें कोई प्रचार की आवश्यकता पड़े। बस लेकिन एक बहुत बड़ा संदेश है जो हमारे माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा है, आपको घर घर जाके बस मोदी जी की तरफ से राम राम बोलना है। जय श्री राम।
ये देख रहे हैं कि आप लोग जब प्रचार कर रही हैं तो मोदी जी के वोट को लेकर कोई अपील नहीं कर रही हैं, राम राम कह रही हैं, इसके पीछे क्या है?
हम सब देख रहे हैं कि हम सब लोग जो 500 वर्षों का लंबा इंतजार आज हम सब देख रहे हैं कि रामलला की जो प्राण प्रतिष्ठा हुई है, तो हम सबका सौभाग्य है। जो सौभाग्य राजा दशरथ को नहीं मिला, आज हम सब लोगों ने उन आंखों से वो दृश्य देखा है। हम सब लोग अभिभूत हैं और हम सब लोग अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली समझते हैं कि हम सब ने ऐसा दृश्य हम सबको देखने को मिला। यही सबसे इसलिए राम राम बोल रहे हैं कि ये पूरा जो माहौल था, पूरा देश ही नहीं पूरा अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे पूरा माहौल था, राममय हो गया था, इसलिए राम राम बोलना।
तो क्या मानते हैं, प्रत्याशी के चेहरे पर नहीं मोदी जी के चेहरे पर वोट हो रहा है?
मोदी जी तो एक हमारा मैन है ही है, प्रत्याशी चेहरा, हम सब लोग उनके परिवार के सदस्य हैं, इसलिए वो हमारे लीडर हैं और हम सबके आदर्श भी हैं।
जैसे आप वार्डों में जा रही हैं, क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है?
बहुत ही अच्छा, जैसे हमारी बहनें खड़ी हैं, सभी का कोई से कुछ कहने की आवश्यकता मुझे नहीं लग रही। बस आपने जो कहा है कि राम राम ही कह रही हैं, कोई अपील करने की आवश्यकता नहीं है। वही मैंने जो कहा, ऐसी कोई योजना नहीं है भारतीय जनता पार्टी की, मोदी जी की, जो अंतिम पंक्ति पे जो व्यक्ति खड़ा है, अंतिम पंक्ति पे छोर पे जो व्यक्ति खड़ा है, उस व्यक्ति को ध्यान में रखती हुई योजनाएं बनाई जा रही हैं और उन योजना का उस व्यक्ति को, पात्र व्यक्ति को उसका लाभ मिले, इसका प्रयास किया जा रहा
उनतीस सीटों में कितनी सीटों का आकलन है आपका? कितनी सीटें होंगी?
उनतीस सीटों में कम से कम उनतीस ही आने का आकलन होना चाहिए कम से।
जैसे आप प्रत्याशी के प्रचार के लिए आप लोग घर घर जा रही हैं, क्या रिस्पॉन्स मिल रहा है आपको?
बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। वैसे तो हमें बोलना नहीं चाहिए, बाकी जो हमारे वार्डवासी हैं सबको पता है कि मतलब कि जो रामलला हैं वो प्राण प्रतिष्ठा हो चुके हैं और सबको मालूम है कि बहुत अच्छा हम लोग को लग रहा है। और जो अभी रामनवमी का जुलूस भी निकला था उससे भी सभी लोग जागरूक थे और सबको बहुत अच्छा लगा कि मतलब।
जैसे कि सबसे बड़ा मुद्दा चल रहा है पलायन, रोजगार, बेरोजगारी, तमाम इन मुद्दों को लेकर आपको बातें तो आती होंगी सुनने के लिए, जब प्रचार के लिए आप जाती हैं तो सरकार से क्या बता रही हैं आपकी सरकार यदि बनती है या मोदी जी दोबारा आते हैं तो क्या होना चाहिए?
जी। जी। हमारे आदरणीय Narendra Modi जी क्या है, सबका साथ और सबका विकास का मंत्र लेकर के चल रहे हैं। फिर इसमें हमारे मतलब सबका विश्वास, सबका प्रयास भी जोड़ा गया है। तो वो तो सभी महिलाओं को सशक्त बना रहे हैं और युवाओं को रोज़गार दे रहे हैं। बहुत सारी ऐसी योजनाएँ बनाई गई हैं जिसमें हमारे मतलब युवा पीढ़ी के लोग को रोज़गार मिल रहा है, प्रशिक्षण मिल रहा है। महिलाओं को काफ़ी योजनाएँ मिल रही हैं, जैसे उज्ज्वला योजना है तो उसके साथ सिलेंडर
आपने उज्ज्वला योजना की जो बात की है तो भोपाल में देखें तो उज्ज्वला योजना को लेकर तीन हज़ार उज्ज्वला योजना के लाभ को लेकर और तीन हज़ार रुपये जो लाडली बहना का जो लाभ दिया जाना है, क्या वो मिल रहा है?
बिल्कुल मिल रहा है, सभी को मिल रहा है, बिल्कुल मिल रहा है सभी को।
तीन हज़ार मिल रहा है?
आदरणीय Narendra Modi जी ने सभी को बराबर लाभ दिया है। ये तो कहीं से सुनने में नहीं आया कि लाभ नहीं मिल रहा है।
जैसे कि
जी।
मोदी जी का मध्य प्रदेश में एक सप्ताह में तीन बार दौरा है और भारतीय जनता पार्टी का फोकस भी मध्य प्रदेश है, खास करके बुंदेलखंड है। क्या कुछ ऐसा रहेगा इसका?
हाँ, बुंदेलखंड में जैसा कि आप देखें हमारे मध्य प्रदेश के जो जिलाध्यक्ष हमारे भारतीय जनता पार्टी के जिलाध्यक्ष vd Sharma जी हैं और सेकंड बार उनका यहाँ पे लोकसभा सांसद सीट उनको खजुराहो से मिली है। और आ, सुनने में आया है कि लगभग लगभग कोई विपक्ष की जो प्रत्याशी है उससे भी उनकी कोई फाइट नहीं है।
किसानों को समर्थन मूल्य को लेकर कई बार बातें होती हैं, तो क्या मिल रहा है किसानों को?
किसानों का समर्थन मूल्य जो यहाँ की जो उपज है, जैसे जो समर्थन मूल्य, जैसे आपने कहा कि पंजाब में पंद्रह सोलह की डिमांड चल रही है, यहाँ पे जो है अपने यहाँ समर्थन मूल्य सिर्फ गेहूँ जो उपज दो तीन है उसमें समर्थन मूल्य जो है वो उस पर शायद, क्योंकि किसानों के संपर्क में हम थोड़ा कम हैं कि समर्थन मूल्य उन्हें कितना गवर्नमेंट देना चाह रही है, कितना उनकी डिमांड है। हो सकता है कि वो किसानों के उसमें ना हो, लेकिन लगभग लगभग वो किसानों के समर्थन मूल्य में है।
आप महिलाओं के बीच जा रही हैं, प्रचार कर रही हैं, पंपलेट दे रही हैं, क्या कुछ माहौल आपको देखने को मिल रहा है?
जी। जी।
मतलब क्या बोल रही हैं महिलाएं लाडली बहना को लेकर, तमाम योजनाओं को लेकर?
महिलाएं महिलाएं बहुत ही उत्साहित हैं। महिलाएं, हमें तो ऐसा कुछ बोलने की आवश्यकता ही नहीं पड़ रही, वो खुद ही बोल रही हैं कि हम सब बहुत सौभाग्यशाली हैं, ऐसा प्रधानमंत्री जिसने देश ही नहीं विश्व पटल पे भारत का नाम रोशन किया है। हम सब लोग बहुत अभिभूत हैं और हर एक महिला ही नहीं, प्रत्येक वर्ग, पुरुष हो, युवा हो, हर वर्ग की एक ही इच्छा है कि मोदी जी दूसरी बार भारी बहुमत से, इस बार साढ़े तीन सौ नहीं हम लोग चार सौ पार करेंगे।
दिग्गज बुंदेलखंड की नेत्री हैं उमा भारती जी, वो इन चुनावों में कहीं नज़र नहीं आ रही हैं।
अब आप देख रहे हैं कि हम सब लोग, वो हमारी सबकी प्रेरणा की स्रोत रही हैं। बुंदेलखंड उनके नाम से जाना जाता है, बुंदेलखंड की बहुत बड़ी पहचान है उमा भारती जी, और हम सब लोग उनके जो कार्य रहे, उनकी जो कार्यशैली रही, अनुकरणीय रही। आजकल वो हिमालय में अपना समय दे रही हैं, आध्यात्म की ओर जा रही हैं। ये उनके लिए उनका अपना अपना मार्ग है, आध्यात्म का उन्होंने मार्ग पकड़ा हुआ है, ये उनकी तपस्या है और उनका वो तपोबल है।
जैसे कि vd Sharma जी हैं, उनको तो वॉक ओवर मिल गया है हमें लगता है, क्योंकि जो गठबंधन से जो समाजवादी पार्टी ने प्रत्याशी उतारा था उनका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है। उनकी उस सीट को लेकर क्या कहेंगे आप, खजुराहो सीट को लेकर?
उनकी तो पावरफुल सीट है और उन्हीं को जीतना है, क्योंकि उनका काम और इतना मतलब सुपर है कि वो मेहनत और संघर्षशील मतलब व्यक्ति हैं, तो उनका तो जीतना निश्चित ही है।
लाडली बहना का लाभ मिल रहा है क्या?
मिल रहा है।
और जो उज्ज्वला योजना का है,
सबको वो भी मिल रहा।
सिलेंडर मिल रहे हैं? कितने रुपए का सिलेंडर मिल रहा है उज्ज्वला योजना का?
सबको मिले। आठ सौ तीस रुपये का।
वो तो नॉर्मल हो गया ना, उज्ज्वला उज्ज्वला वाला जो लाडली बहनों को मिलना था,
हाँ वो नॉर्मल उज्ज्वला वाला जिसको मिला कितने? साढ़े चार सौ का। मिलता है हाँ।
मिल रहा है आपको?
सबको मिल रहा है हम ही को नहीं सबको मिल रहा है। हाँ ऐसे सभी योजना का लाभ मिल रहा है।
हाँ माता जी, क्या क्या वो चाह रही? लाडली बहना को लाभ मिल रहा है आपका?
हम पे नहीं बना।
लाडली बहना का लाभ मिल रहा है आपको?
मिल रहा है मिल रहा है मिल रहा है।
आवास लिया है आपने?
नहीं नहीं लिए लिया ही नहीं है ज़रूरत नहीं थी।
क्यों?
अच्छा आवाज़ नहीं।
ज़रूरत नहीं थी इसलिए नहीं लिया।
क्या मूड है इस बार, कांग्रेस के लेकर है क्या बीजेपी को लेकर है?
कमल को लेके है
मोदी जी को?
मोदी जी को राम राम बोलना है।
मोदी जी को।
मोदी जी को राम राम कह रहे हैं क्या?
मोदी जी के राम राम नहीं कि तो है ही है का अच्छा। और मोदी जी के तो है ही। वे लाभ दे रहे वे गल्ला दे रहे सब कुछ दे रहे मोदी जी तो उन
मांग का है? जैसे कि आप अब तो लाडली बहना को लाभ मिल रहा होगा आपका?
हाँ मिल रहा हमें मिल रहा हमारे भगवान का मिल रहा सबका मिल रहा।
आपको मिल रहा हो कि बहू का? आपको मिल रहा हो?
हाँ।
कितनी आए दिखाती मैं अभी?
अब साढ़े बारह सौ आई थी।
साढ़े बारह सौ। तीन हजार मिले कि नहीं?
तीन हज़ार नहीं मिली। मिलेंगे तो अभी मिले नहीं है मतलब। हाँ साढ़े बारह सौ मिल रहे हैं। सिलेंडर हमारे पास है तो सब मिला नहीं है।
सिलेंडर नहीं लिया। क्या क्या वो चाह रही हैं आप मोदी जी के कार्यकाल को लेके? संतुष्ट हैं आप सारी बहनें?
अरे है नहीं है सब खुश है उनके लाने तो सब खुश हैं। अब कौन उनके लाने कुछ जो है, है? जब भी अपने लाने तो अपन उनके लाने को।
माता जी आपसे एक बात पूछना चाह रहे हैं हम, जहाँ पे आप रहती हो कई ऐसे मोहल्ले हैं शहर के अंदर, वहाँ पे शराब की बिक्री हो रही है अवैध रूप से, क्या पुरुषों पे कुछ असर पड़ रहा है? महंगाई तो ठीक है अपनी जगह है, ये सब चीज़ें बंद होनी चाहिए, गली गली शराब बिकना या नहीं?
हम पे नहीं बना।
कट करो।
बंद कोई नहीं है दुनिया में। इतने बच्चा हैं तो वे पी रहे, एक पी रहो तो घर पूरा नष्ट है, बहुएं परेशान, माता राम वही में परेशान, और खुद माता राम को आदमी पी रहा तो माँ भी परेशान, दो ही तरफ से परेशानी। जा दुनिया में बंद नहीं कर सकत कोई नहीं, मोदी जा कह देवे ना तो दुनिया सुधार जावे मालिक। हाँ
आप वृद्धा पेंशन मिल रही?
नहीं मिल रही, कुछ कुछ नहीं मिल रहा हमें सरकार से, कुछ भी नहीं मिल रहा, ना घर बकरी मिल रहा है हमें, ना हमें पेंशन मिल रही, ना हमें लाडली बहना के मिल रहा है। हमारी दो बंगन हमें मिल रहा है,
तो घर में तो मिल रहा है ना?
दो बंगन हमें मिल रहा है, मकान वही नहीं आ रहा है। हम इतने गरीब हैं कि ना हमारा जागा ना जमीन ना कुछ नहीं है। जी हमारे दो लड़का हैं ब्याह वाले, तो दूसरे के कमरा में रह रहे।
जैसे कि वीरेंद्र कुमार जी कई बार से यहाँ पे सांसद भी रह चुके हैं और पार्टी ने फिर से इन पर भरोसा जताया है, उनकी क्या ऐसे कार्यकाल है, क्या ऐसा काम है जो आज भी जनता के बीच आप जा रहे हैं तो आपको सुनने के लिए मिल रहा होगा?
हम सब लोग जैसा कि जानते हैं कि उनकी जो पहचान है सरल सहज, ऐसा सांसद जो हम सबके बीच एकांत में भी निकल जाता है, ऐसी जगह बैठ जाता है, चाहे वो मोची की दुकान हो, चाहे वो सब्जी की दुकान हो, चाहे कई किसी की भी दुकान हो, बहुत ही सरल और सहज। और हम देख रहे हैं कि बहुत आठवीं बार उनको पार्टी ने विश्वास जताया है, तो मतलब चालीस वर्ष लगातार सांसद किया है। तो उनकी जो कार्यशैली रही है, चाहे वो अपने यहाँ पे रेलवे स्टेशन को लेकर रहा हो, चाहे वो केन बेतवा को लेकर रहा हो, चाहे खासकर जिस विभाग के वो मिनिस्टर रहे हैं, उन्होंने विकलांगों के लिए बहुत ही कल्याणकारी काम किए हैं। ये सब हम देखते हैं कि इस छवि को लेके आज तक उनकी जो छवि है, आज तक कोई उंगली नहीं उठा सकता है कि भ्रष्टाचार के नाम पे उन्होंने कभी कोई इस तरह का आरोप लगाया हो। पक्ष ही नहीं, विपक्ष में भी ऐसा कोई नहीं है व्यक्ति जो उनके ऊपर कोई उंगली उठाने का काम कर सके। इसलिए पार्टी ने उन पर पुनः विश्वास जताया और हम सब लोग भारी बहुमत से सात लाख से उनकी विजय दिलवाएंगे, ये हम सबका संकल्प है।
तो ये भारतीय जनता पार्टी की नेत्रियां हैं जो वार्ड बाई वार्ड शहर में, ग्रामीण क्षेत्रों में महिलाओं के बीच पहुंच रही हैं और वोट मांगने की बजाय राम राम कहकर के एक संदेश दे रही हैं और वोट की मांग कर रही हैं। अब पेप्टेक टाइम के खास कार्यक्रम चुनावी चौपाल को लेकर चलते हैं हम अगले कार्यक्रम में अगले लोगों के बीच और पूछते हैं क्या कुछ माहौल है पूरे चुनाव को लेकर। पेप्टेक टाइम के लिए प्रहलाद पटेल के साथ विनोद मिश्रा की रिपोर्ट।